Satish Manshinde ने आर्यन खान के पकड़े जाने पर शाहरुख खान से यह वादा किया था कि वो कुछ मिनटों में ही उनके बेटे को जमानत दिलवा देंगे, लेकिन जब जब कोर्ट में आर्यन की जमानत पर बहस हुई तो हर बार शाहरुख को इसमें हार मिली। कोर्ट अब तक तीन बार आर्यन की जमानत याचिका को रद्द कर चुकी है। अब इसे लेकर शाहरुख ने एक बड़ा कदम उठा लिया है। शाहरुख ने सतीश मानशिंदे से अपने बेटे का केस छीन लिया है। जी हां, अब आर्यन का केस सतीश मानशिंदे नहीं लड़ेंगे। सलमान खान की बात मानते हुए शाहरुख ने अपने बेटे का केस देश के सबसे बड़े वकीलों में से एक अमित देसाई को दे दिया है। अमित देसाई वही हैं जिन्होंने हिट एंड रन केस में सलमान खान को जमानत दिलाई थी। कोर्ट में अब यही वकील आर्यन का केस संभालेंगे। आर्यन के केस को लेकर अमित देसाई ने कहा है कि वो इस केस में आर्यन को न्याय दिलवा कर ही रहेंगे, लेकिन इस मामले में एनसीबी ने भी पूरी तैयारी कर रखी है। अब तक कोर्ट में इस केस को लेकर हर सुनवाई में एनसीबी का पड़ला ही भारी रहा है। बुधवार को एक बार फिर आर्यन की जमानत याचिका पर सुनवाई होगी। अब देखना होगा कि आर्यन के नए वकील अमित देसाई क्या उन्हें जमानत दिला पाते हैं या फिर उनका भी हाल सतीश मानशिंदे की तरह होगा। फिलहाल इस खबर पर आपकी क्या राय हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।